पुटाब सर्वी उसमें थे बहुत तारे लोग पुराइन लोग थे लेकिन उस दिन विश्वास हमने किया किस पर उसके पहले हमने विश्वास कर पिया था मैं सबसे पहले अपने मेंटर जो की अगर वो नहीं चाहते तो हम आज यहां उस हीर से उठकर करके यहां नहीं आते हैं मैं अपने ग्रेंट अप्लाइब बिजन सर्मा के लिए जोड़ा तरी चाहूंगा क्वंक ऐसा उल्सी कर वे चुमिकामे ब्यगति ही कामड़ पजयदा कर सकता है यस हैं नहीं कि छेलोंब हम्कों भना अबॉद्सक्तार आशर कि कर सकता है जो किसी के हास्रे पर नहीं करें आपलाइक kा मतलब क्या होता है guideline जहां पर उसको problem हो है सिर्ख problem को सवकर करें काम तो हमको करना है अगर हम सफर होना चाहते हैं तो किसी आपलाइक क भरो से अगर कोई सोचे के मैं सफर हो जांगा यह मुश्चिल कर्दा करीया बहुत होती है और हमारी करिया हमारे नीचे होती है। उपज्प से शेखना आए कैसे हैगा। नीचे बताना है आइसे ओपसे होगा। उपज्प से उपज्शा कैसे, नीचे बता है आईसे, असुमन मजबंक कहा करती है, पी āच में से कमाएं *** पैसे हैं तो मैं इस जगव पर जो हूँ अपने इने से परिवाद के तरफ से सारे लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद और आप दूसरे के लिए तालिया जरूर बजाया करते हैं अपने लिए द्योधार तालिव जाई तो गिसरी की आवाएज आपके बगल में नहीं जा रही है तो बाहर की सहोर में पता नहीं जगए गया कि मीटिक हो भी रहीं है या नहीं बहिं हो है ताली जो गण ही सब्सक्राइब अब ताली जो बजाता है या से नौ आप अपने घर में ताली बजाते हैं बजाना शुरू करेगे लोग बलेगा यहां मौका है बजा लीजिए क्योंकि जब ताली अपने के लिए बजाते हैं तो सबसे पहले हमारा इसको पंचर क्वैंट बोड़ी सो होता है कितने लोक्षूर होगा उससका होगा भी मिटी ध्र बीजनेस से उठ करके वहां से चलके यहां आया हूं और मेनेजिमेंट में कोई व्यक्एंसी नहीं निकलता है आपके काम और आपके बीजनेस के बदोलत किसी भी मार्केटिंग कंपनी बाग को रखा लगा लेकिन यह तौब होगा कोई भी बैठर वह इंसान ऐसा नहीं है क जान्द चाहेंगे क्या वापके अंदर का ड़ खुद खुद इवी टेर लगता है क्या होगा अगर ऐसा हो गया तो मिलता है कि दास लोग लोगग को प्लान दिखाएंगे सिर्फ यहीं बोलना है आप को जोन ही करदा है पिर भी पैसा मिलता है कैसे दस के बाद दो होती है यह सलाओं रोगों को प्राहते दो होती है तो हमारा इंकम कितना होता है और पुल्द तो एक आखी से किना ही गम हुआ एक शो पाइप रुपय या कि दस आखी तेसे साथ मिलने वाद देखेगा नहीं देखेगा है कि ता हमारा काम होता है चलिए बहुत दिर नहीं करेंगे माधर पांच मिनट कर देंगे कुछ लगों को अगर मेरी बात और पटी भी लगती होगी मसुस्त मोखा यहीं कि आपको तो सुनना ही पड़ेगा क्योंकि हम 5 मिलेट तो दो बोलेगे ही बोलेगे चाहे तो वी चाहे देवी तो कितने लिद सुनना चाहेते हैं आगे जो होने वाला है यह बहुत ही भ्यानती होने वाला है जो डिसीजन किया है मैं इस मिटिंग होड़ में जानना चाहूंगा वाकाई में कितने लोग यहां सिखने के लिए जाया है कितने लोगों के पास एक डारी और पेल है कि सर्वाई सिखने आए आज की मीटिंग का अगाज है कि यहां पर बताया जाएगा अपने प्लांग के बारे में डिटेल्स मैं बार बर बोलता हूं कि सुना हुए चीज और लिखा बार चीज दोनों में अंतर होता है दो है सुना हुए चीज बाहर निकलने के बाद सकते हैं लिखा बशी अगर पढ़ते हैं तो कभी भूल नहीं सकते हैं तो हमको क्या करना होगा अपने डाइलियों पेल अपने पास निकाल लेना होगा इस मीटिंग होड में आपको जो चीज अच्छी लगे नौट डाउन क सब्सक्राइब नहीं होता है कि मैं कुछ बताने वालों नहीं हूं मैं आपको तयार कर रहा हूं कि आगे लोगेती बताएगा आपका डायरी पे रेली होना चाहिए कि मैं अपने बारी के माधियं से जो आगे बताने होना हूँ एक सोची सी कहानी के साथ सुलीज तर ने आपको कर दिया है मोगाईल साइलेट मोड में होना चाहिए तो आपका भला होगा और आपके बगर वाले का भी भला होगा चुकि इंसान के पास मूह इफ होता है और काम दे होता है लेकिन आदमी सुनता को मैं बोलता ज़्यादा है एक किसी चीज में पूरा अक्रेक्टी हो जाते हैं आपके जोटे होगा है और शुनते ही नहीं और लगता है जो एक सब्सक्राइब छोटी सी कहानी शरुत जी हम कहना चाहेंगे क्या एक गाउं में एक गाउं में एक को कुछ महीला हैं दूसरे घॉया चलते जाया करती थी अपने परतिष्ठा के लिए गाउं लोगों पुष्णानी होते हैं जो जमीर दे सकते हैं क्यों नहीं अपने गाउं में चोटा सा देवी कमूर्थी बनाया जाए जाए करने के बाद में वहां पर पैसा एक अखा हुआ और मंदीर का बनना स्टार्ट हो चुका मंदीर बनकर कम्प्लीट जो हो गया तो जो उसको क्या बोलते हैं ख़्यांची सची क्या पैसा कि मुर्थी लड़े चलना है तो बोला कि पैसा खतम हो गया है तो गाउंत लोग बुला जारा चंदा हम नहीं देगे तो बोला कि पैसा अब खतर हो गया है मंदीर तो बन गया मुटी उसमें खरीदने के लिए पैसा आग उसके पास नहीं था एक उसमें बहुत तीज आदमित का उदिमाग लाए मुटी बंता किसीज का है पथल का चलो ढूडते हैं पथल का खूडमी जाएगा तो पांचों आधमी चल दिया वहां से जंगल की तरफ पत्थल के मुटी बंतीर तो पथल को ढूड़ने के लिए एक आदमी कि हमने पत्थल मिला तो पाथों के पास गया तो बले मिल रिए मुटी बन जाएगा तो बोला कि पुछा पुछे मैंसे की प वाई को दो आगा रहें सब्सक्रायों और सुनहें अबहुत प्रशानी हो पैसिसी हाल है तोंदे में तो पाचु आदमी फिर वहां से चला और टाली होनी चाहिए लेकिन उसी श्रीटी में ट्रेप टूड़ी जाता है तो भूता क्या है कि वहां पर क्या देट टूड़ी जाता है बताने क्या हमारा नजन अपर दे लगे जेख जंगल के बर्टा गया तो दूसरा पत्थर मिला में तो उसरा अधिमी नहीं वहीं आधिर कुछा फिर मिलना नुद करणा क्या पढ़ेगा हुए हम लोग पुछते पगले ही पुछता है करना क्या पढ़ेगा तो बोला कि एक कारीगार आएगा छेनी अधानी से तुमको कार करके देवी के रूप बनाएगा काट के आँख बनाएगा मूँ बनाएगा बनाने के बाद में मूर्टी बनाएगा फिर उठार करके जग होगा और जग में तुम्हारे मूर्टी को रूप को जाकर नंदिर में बिठाया जाएगा वहां पर पुरा ग्रॉप को लोग आएंगे फूल माला चरहाएंगे कुछ सूच भी पढ़ गया वहला कि सब्सक्राइग जिन्दगी क्या हो सकता है कुछ देन की तो बात है आया तो काटे हैं सब्सक्राइग हम बनने के लिए तयार वो तयार हो गया कारीवर आया काट शांच करके उसको पूरे देवी के रूप बनाया गया बनाने के बाद में में जग हुआ और उस मुर्ति को उस मंदिर में तर्फाटिस किया गया पूजा पाठ्थ होने चालों हुआ लेकिन आते वक्त उस पत्थर को भी गांक लोगोना टांकर कर लाए जो कहा था कि हम मुर्ति नहीं बनेगे विचारा जी उसका बचा दिए आया हुँभी दोनों एक आया तो उसको भगवान का रूप लगा करके मुर्ति नहीं बिठाया गया जब हुआ फूर माला पुला चला उसके उनपर अब वहां इतनी लोग जाते थे चादर फूर नारियों भी चलाते हैं डेवी जी कि पस यह से लों वहां चलाने के बाद नारियों कहां खोड़ किसी की देवियस्थान बजाइएगा यह पत्थल बाहर में रखा रहता है तो जितना रोग जाता था नारियों चलाया नारियों थ्राम ध्राम भोड रहा था यह भीत्टे-भीत्य कुछ दीन भीत गया एक दिन वह पत्थल जो वाहत ध्राम-ध्राम का मार्श्व रहा था तो पूछा अंदर वाले पठल से क्योंकि दोनुत भाई थे परफ़ल हम्भी परफ़ तुम्हारे पास रोग आते हैं पूजा करते हैं कुल चछाते हैं चादर चछाते हैं अजीदना तुम्हारे पास वापस आते हैं एक पोड़ने नैयों फोड़के यह इस चोटे से लाइन को आप सुनिए गा इतना अच्छा है अंदर वाले पथर यो मूझी था तो बाहर वाले पथर से क्या करता है अरे यह मौकर तो तुम्हारे पढ़े गया है तुमने न कारा हमने स्वी कारा तुमको कुछ समय के लिए काठ छाट बर्दास करने की छंता नहीं थी हमने अच्छा कर लेते हैं तो बुला था लोगे जीवन और फूल माला तुम्हारे उपर चढ़े गया तहां लोग कि इस चैप्टर से समझ सकते हैं पूरे लाइफ पर हम लोग भी क्या करते हैं कि कोई अगे खुछ बताता है तो उसको पहले इसे सुचते हैं फिर लेके आगे कि अभी देव खत्र नहीं हुआ कि दूसरा लेके लगता है आगया है कि क्या यह से लोग में जित्ता दिल से हम लोग है यहीं हम लोग देखें हैं कोई भी इंसान किसी इंसान के पास अपने सूच और नजरिया के इंसाथ सूच कर दिए इंप अगर आप आपशुत के किसी के पास जाते हैं को इसको जितना जोदी समवलिया जाए कि कडियों भी मेरे साथ अक्वती बन जाए तापका इंप करते हैं तो हम अगर इस सोच और रजरिया पर मेरे पास अगर पिछले पीटिंग में जो लोगया था तो मैंने एक छोटी सी कहानी बता हुँ चुकि मैं छोटी-छोटी कहानियों से आपको अट्रेक करता हूं कि आप इस चीज को आगे जो सुनेंगे जो आगे होने वाला है यह आपके लाइब का चेजिंग प्रोग्राम जरूर्ण है सोचें तो बहुत कुछ नहीं सोचें वही है मानों तो देव नहीं को अब उसी कहानी इदा रहते हैं एक छोटी सी सोच जिसके चलते हैं आपका लाइफ बन सकता है एक चोची सोची सोची इसका आप रग तो उसकी मंड में सोच आया रात में कि मिट्टी बहुत छोटा सबसाइब बहुत ज्यादा निप्टा देना है ताइम खतम हो रहा है तो इसकी दिमाग में सोच आया इस मिट्टी के जो पीला बचा हुआ है इसे हम चीलम बनाते हैं कि भोले शालग के बहीना है और फ्रक्रार गावुद के और सोच ने आए अस्वाइब अपने पतनी से चोटा सब्टी बचाओ एक सचंट चिलम मना देते हैं पश्कित पतनी दें कहीं चिलम बनाओ तो ऑगया है इवी जलेगा जिसके अंदर जाएगा और भी जलेगा है त तुम्ही काम को रहे इतना ही मिट्टी जो बचा गए इसे छोटा एक शुराही बना तो कुम्हार ने अपने सूच को चेद कर दिया और इसी मिट्टी से छोटा सा शुराही बनाया तो इसी सोच के साथ अगर आज आने वाले अगाज वारा में हो रहा है अगर आपने ध्यान से सूना तो वहां से एक आम दिश्टीडूटर की तरह 11 सवसी से मैं भी शुरू किया था एक साल पहले और 11 सवसी से मनेजिमेंट में CCM से लेकर गए डाइरेक्टर पूंचते पूंचते अज फाउनर्ट परक्वा हैं आगे ना जाने हमारी CMD सर कहां तक की तरी लोगों को लाएंगे जीस धिरने आप हैं उसी धिरने में ही कुछ दिन को इले दीगर में जुटिंग मत थे पीछे देल करके किसी के नहीं करना है अपने मंदी को उस मुकाम तक लेके जाना है क्योंकि मेरा परिवार को सब कुछ दिलाना है मैं काम करता हूं अपने परिवार के लिए अगर कोई कहता है कि मैं काम करता हूं किसी यह के लिए मैं काम करता हूं अपने परिवार के लिए तो कि कोई भी इंसान दूसरे के लिए काम नहीं करता है यह सिस्टम है कि जब इसमें आप काम करते हैं तो बलाड अपने पार्टनर को सपर्ट करते हैं इनी चल्द सब्दों के साथ अपने बारे को विदान देता हूं और भूर्ट में सब्सक्राइब आप सब्सक्राइब